तो वैश्विक महामारी का रूप धारण कर चुके नोवेल कोरोना वायरस के संक्रमण को लेकर सरकार की ओर से घोषित आपदा और लॉकडाउन के बीच जिस तरीके से लगातार उत्तर प्रदेश सरकार की प्रेस कॉन्फ्रेंस में तमाम सारी चीजों की बात की गई, वो हम अपने दर्शकों को बड़ी खबर के जरिए जल्दी से बता देते हैं कि यूपी में कोरोना का ग्रोथ रेट जो है वो कम हुआ है और यूपी में कोरोना के मरीज ठीक लगातार हो रहे हैं, लेकिन इस बीच जो मामले जहां से बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं वहां पर खास सतर्कता बरती जा रही है। तो यूपी में कोरोना का ग्रोथ रेट कम हुआ है और क्या-क्या कुछ खास यूपी सरकार की प्रेस कॉन्फ्रेंस में चीजें सामने आई, सीधे रुख करेंगे अपने वरिष्ठ संवाददाता वैष्णव विशाल त्रिपाठी की ओर। वैष्णव जी नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है। प्रेस कॉन्फ्रेंस पूरी मैंने भी सुनी, आपने भी सुनी होगी, लेकिन जो चीजें खास खास तौर पर हैं, जो मैंने जो सुना वो एक मतलब की बात जो दर्शक भी जाए कि जो ग्रोथ रेट है वो काफी कम हुआ, ये एक राहत की बात है। और मैंने एक अपनी तरफ से एक नाम दिया ट्रिपल पी, प्रतापगढ़ प्रयागराज की बात करें और इसी के साथ साथ जो तीन पी है प्रतापगढ़ के साथ प्रयागराज भी और पीलीभीत, ये तीनों कोरोना संक्रमण मुक्त हो चुके हैं और इसके साथ बरेली भी अब इसी तरफ आने वाला है। तो ये कुछ चीजें हैं वो कहीं ना कहीं राहत देने वाली हैं। वैष्णव जी।
आलोक जी बहुत बहुत धन्यवाद आपका स्वागत करने के लिए। और जैसा कि मैं आपको बता दूं कि मुख्यमंत्री जी पर्सनली हर चीज़ देख रहे हैं कोरोना के समय में।
हम्म।
कल उन्होंने सबसे ज़्यादा उनको चिंता गरीबों की थी और उन्होंने यूनिवर्सलाइजेशन ऑफ पीडीएस सिस्टम के बारे में बहुत सख्ती से आदेश लागू कर दिए।
हम्म।
जैसा कि मैं आपको थोड़ा सा कल की भी ये ब्रीफिंग बता दूं कि यूनिवर्सलाइजेशन ऑफ पीडीएस सिस्टम का मतलब ये है चाहे किसी के पास राशन कार्ड हो या ना हो, लेकिन यदि उसके पास अनाज नहीं है तो उसे भोजन मिलना चाहिए, उसे अनाज मिलना चाहिए ताकि वो भूखा ना सोए।
जी।
एक आज की अच्छी खबर आलोक ये है कि ट्रिपल पी जो आपने कहा ये बहुत अच्छा है। ज्योतिष के अनुसार भी शनि मकर राशि में है, ढाई साल गोचर करेंगे, तो वृष राशियों वालों के लिए जिनकी भी वृष राशियां हैं उनके लिए ये समय बहुत अच्छा है। इसीलिए मुझे लगता है कि ये बरेली हुआ, ट्रिपल पी हुआ, जो ये मुक्त होता चला जा रहा है। अच्छा, जो जिले पूरी तरह से मुक्त हो, हो, होने के कगार पे हैं या मुक्त हो चुके हैं वो है पीलीभीत, हाथरस, महाराजगंज, शाहजहांपुर, प्रयागराज और बरेली।
हम्म। जी बिल्कुल वैष्णव जी, ये तो जिले हो गए, लेकिन खास करके अगर हम राजधानी लखनऊ की बात करें, लखनऊ में अभी बस मैंने पांच मिनट पहले अभी हमारे संवाददाता नीरज से भी ब्रेकिंग दी, घुसियारी में भी देखिए एक मामला सामने आ गया, सुबह मौसम बाग में घुसियाना में वहां पे मामला सामने आ रहा है, तो यहां पर बहुत ज्यादा सतर्कता बरतने की जरूरत है।
आलोक जी जी। मैंने सुना। जी। जी जी। जी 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 जी। जी जी बिल्कुल, मैं आपको बता दूं, मैंने ये खबर सुनी आपकी, हालांकि ये खबर जो है प्रेस कॉन्फ्रेंस में ब्रीफ नहीं हो पाई क्योंकि मुझे लगता है ये बिल्कुल ताज़ा ताज़ा खबर है और हमारे चैनल पे सबसे पहले ब्रेक हो गई, जो कि बहुत अच्छी बात है।
हम्म। बिल्कुल।
तो मुख्यमंत्री के अनुसार और अपर मुख्य सचिव के अनुसार तो ग्रोथ रेट कम हो रहा है, लेकिन जिस प्रकार से ये मामले सामने आ रहे हैं तो मुझे लगता नहीं कि ग्रोथ रेट फिर कम हो पाएगा।
जी।
लखनऊ में जिस तरह से कोरोना का विस्फोट हो रहा है, सरकार चाहे जो भी आंकड़े बताए, लेकिन यदि इसी तरह से ये विस्फोट होते रहे तो कोरोना को कम कर पाना बहुत मुश्किल होगा। आलोक।
बहुत बहुत शुक्रिया वैष्णव जी हमसे बात करने के लिए। तो वैष्णव विशाल त्रिपाठी हमारे वरिष्ठ संवाददाता हमारे साथ जुड़े थे, बता रहे थे कि अभी कुछ जिलों में अभी खास चुनौतियां हैं जिनका सामना करना है, लॉकडाउन का पालन सख्ती से करना होगा।